बिना ब्रेड की sandwich की ये रेसिपी अगर आपने एक बार ट्राई कर ली, यकीन मानिए अब से आप sandwich बिना ब्रेड के ही बनाओगे, ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो सबसे पहले sandwich का बेस बनाएंगे। तो इसे हम ब्रेड से नहीं बनाने वाले, ये जो sandwich है बहुत ही हेल्दी तैयार होगी। तो यहाँ पे मैंने Moong Sprouts लिए हैं। ये 250 ग्राम Moong Sprouts है। अगर कप में देखें तो ये 2.5 कप Moong Sprouts है। Moong Sprouts की जगह आप और कोई भी दाल भी ले सकते हो, जैसे कि पीली जो मूंग की दाल आती है, इसे भी आप 4 से 5 घंटे के लिए भिगो ले, इसका इस्तेमाल भी आप इसकी जगह पे कर सकते हो। अभी मैंने Moong Sprouts लिया है, इसकी जगह पे आप मिक्स स्प्राउट भी ले सकते हो। अभी इसे पीस के हम एक Batter तैयार करेंगे। तो ये जो Moong Sprouts है इसे हम मिक्सर जार में निकाल लेंगे। अब इसमें 1/4 कप हम पानी मिलाएंगे। अभी इसे हम अच्छी तरह से पीस लेंगे। ये देखिए, तो Moong Sprouts के इस प्रकार पीस लेना है। इसे पीसते समय मैंने और भी थोड़ा पानी का प्रयोग किया था, तो टोटल मुझे आधा कप जितना पानी लगा है। तो ये जो Batter है वो इस प्रकार आपको मीडियम थिक रखना है। अब इसमें हम सीजनिंग करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक मिलाएंगे। इसमें 1/4 टीस्पून Oregano मिलाएंगे। हाफ टी स्पून इसमें Chilli Flakes मिलाएंगे। अभी हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी sandwich के आउटर लेयर के लिए हमारा Batter तैयार है, जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान था। अभी हम sandwich का Stuffing बनाएंगे। सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में हम बारीक कटा हुआ प्याज लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ी साइज का प्याज लिया है। इसमें हम बारीक कटी हुई शिमला मिर्च मिलाएंगे। तो ये एक मीडियम साइज की मैंने शिमला मिर्च ली है। इसी के साथ इसमें हम 100 ग्राम पनीर मिलाएंगे। तो पनीर को इस प्रकार मैंने क्रम्बल कर लिया है। आपको पनीर को कद्दूकस नहीं करना है, हाथों से क्रम्बल कर लेना है। इसमें आप चाहो तो अपनी पसंद की और भी सब्जियां डाल सकते हो। मैंने अभी एकदम बेसिक सब्जियां रखी है, प्याज और शिमला मिर्च। अब इसमें हम sandwich की हरी चटनी मिलाएंगे। तो ये ऑलमोस्ट मैं 2 टेबलस्पून चटनी डाल रहा हूँ। इसकी रेसिपी मैंने पहले ही पोस्ट की है, जो आप देख सकते हो, मैंने लिंक बायो में डाल दी है। अब इस पे हम चीज़ ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे केवल हम एक ही चीज़ का प्रयोग करेंगे, क्योंकि ये जो sandwich है उसे हम हेल्दी रखने वाले हैं। वैसे आप चाहो तो चीज़ को स्किप भी कर सकते हो। तो सिर्फ एक ही चीज़ क्यूब में बहुत सारी sandwich बन जाएगी। तो अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक मिलाएंगे। वैसे हमने जो हरी चटनी मिलाई है उसमें भी नमक है और चीज़ में भी नमक है, तो नमक आपको वो सोच के डालना है। इसी के साथ हाफ टी स्पून Chaat Masala मिलाएंगे, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून इसमें हम Chilli Flakes मिलाएंगे। अभी सब कुछ हमें अच्छी तरह से मिला लेना है।
ये लीजिए, Stuffing भी हमारा तैयार है। तो अभी Stuffing हमारा तैयार है। अभी हमने जो Batter बना के रखा था इसमें हम वन फोर्थ Cup Besan मिलाएंगे। तो बेसन से इस पर बाइंडिंग बहुत ही बढ़िया आएगा। इसे अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। अगर ये स्टेज पे आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें थोड़ा पानी मिला सकते हो। अभी मुझे ये परफेक्ट लग रहा है। तो बेसन को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है। अभी जब Batter बन जाए तब इसमें हम एक चुटकी Fruit Salt मिलाएंगे। ये डालना टोटली ऑप्शनल है, इसके बिना भी आप इसे बना सकते हो। और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी sandwich बनाने के लिए इस प्रकार का जो Sandwich Maker आता है मैंने वो लिया है। आप चाहो तो जो रेगुलर Sandwich Maker आता है उसमें भी इसे बना सकते हो। तो इसे मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। इसमें हम थोड़ा Batter डालेंगे। इसमें आपको बहुत ज़्यादा Batter भी नहीं डालना है, इस प्रकार थोड़ा थोड़ा करके Batter डालना है और इसे हम इस प्रकार फैलाएंगे। बीच में हमें थोड़ी जगह बनानी है ताकि वहां पे हम Stuffing रख सके। अभी बीच में हमने जो जगह बनाई है वहां पे हम Stuffing रख देंगे। हल्का सा Stuffing को हम फैलाएंगे, लेकिन साइड पे हमें जगह छोड़ देनी है। तो इस प्रकार Stuffing रखने के बाद ऊपर से भी हम थोड़ा Batter डाल देंगे। ये Stuffing है वो कवर हो जाए उतना ही आपको Batter डालना है। अभी ये जो Sandwich Maker है इसे हम बंद कर देंगे। अभी बिल्कुल धीमी आंच पे इसे हम पकाएंगे और इसे हमें दोनों साइड पे पकाना है। तो पहले एक साइड पे इसे हम पकने देंगे। अभी sandwich को मैंने दोनों साइड पे पका ली है, इसे हम चेक करेंगे। ये देखिए, ये बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हुई है। दूसरी बाजू भी इसे हम चेक करेंगे। ये देखिए, दूसरी बाजू भी बिल्कुल अच्छी तरह से ये पक गई है। तो sandwich को हम बाहर निकाल लेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी के साथ मेरे पेज को या मेरे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि जो आने वाले वीडियोज़ है उसके बारे में आपको सबसे पहले पता चले।